नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट, Haryana सहित उत्तर भारत में बढ़ने लगी ठंड, राजस्थान का हनुमानगढ़ रहा सबसे ठंडा, जानिए मौसम का ताजा हाल। उत्तर भारत के मैदानी राज्यों राजस्थान, पंजाब और विशेषकर Haryana व एनसीआर दिल्ली में धीरे धीरे ठंड की आहट सुनाई देने लगी है। बुधवार को Haryana में कुछ एक स्थानों पर पारा 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे पहुंच गया है, जबकि मैदानी राज्यों की बात करें तो अनेक स्थानों पर न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। पारा दस डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया गया है। बुधवार को राजस्थान का हनुमानगढ़ पाँच दशमलव सात डिग्री सेल्सियस के साथ मैदानी राज्यों में सबसे ठंडा स्थान बना रहा, तो वहीं पंजाब का बठिंडा सात दशमलव चार डिग्री सेल्सियस के साथ दूसरे नंबर पर रहा, जबकि Haryana में बालसमंद हिसार सात दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस के साथ तीसरे स्थान पर काबिज रहा। पिछले दिनों में गर्मी ने रिकॉर्ड तोड़ा और मानसून सीजन में बारिश ने, उसी तरह इस बार ठंड भी कुछ नए रिकॉर्ड बना दे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। इस साल फरवरी और मार्च तक संपूर्ण उत्तरी मैदानी राज्यों में कड़ाके की ठंड पड़ने की संभावना बन रही है। जनवरी व फरवरी में भी संपूर्ण मैदानी राज्यों में शीतलहर चलने की संभावना है। Haryana सीएमओ की हर तरफ नजर, शिकायतों पर लापरवाही बरतने वाले अफसरों और विभागों की अब खैर नहीं। अक्सर प्रदेश मुख्यालय और सीएम विंडो पर आने वाली शिकायतों पर जवाब मांगे जाने की सूरत में भी ढुलमुल रवैया अपनाने वाले अफसरों और विभागों की अब खैर नहीं है। Haryana सीएमओ यानी मुख्यमंत्री ऑफिस के साथ साथ आए दिन विजिलेंस ने भी इस तरह के विभागों और अफसरों को चिन्हित करने की मुहिम चला दी है। खुद सूबे के मुख्यमंत्री ने भ्रष्टाचार के मामलों में लिप्त पाए जाने वाले अफसरों और कर्मियों को नहीं छोड़े जाने का संकल्प सार्वजनिक तौर पर दोहरा दिया है। सीएम ने साफ कर दिया है कि करप्शन के मामले में अपना हो या फिर पराया, हमारे पास में कोई माफी और बख्शने का खाना नहीं है। सीएम ने साफ कर दिया है कि कोई कितने भी बड़े कद वाला अफसर अथवा कर्मी ही क्यों ना हो, हमने कार्रवाई के लिए अफसरों को फ्री हैंड दिया है। Haryana में घर घर जाकर होगी सभी लोगों की फ्री स्वास्थ्य जांच, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कुरुक्षेत्र से करेंगी यह योजना की शुरुआत। Haryana सरकार की तरफ से अब प्रत्येक नागरिक के स्वास्थ्य की जांच और विभिन्न प्रकार के टेस्ट निःशुल्क रूप से किए जाएंगे। इस योजना की सौगात मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के पावन पर्व पर प्रदेशवासियों को देने जा रही है। यह सौगात कुरुक्षेत्र की पावन धरा से मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सर्वेक्षण योजना के तहत दी जाएगी। अहम पहलू यह है कि उनतीस नवंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर कुरुक्षेत्र से इस योजना का शुभारंभ करेंगे। इस योजना के तहत स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आगामी दो सालों में घर घर जाकर लोगों के स्वास्थ्य की जांच की जाएगी और उम्र के हिसाब से कुछ टेस्ट भी किए जाएंगे। यह सभी टेस्ट और स्वास्थ्य की जांच निःशुल्क यानी फ्री रूप से की जाएगी। Haryana के चार जिलों में गोदामों का गेहूं खराब होने की होगी जांच, सरकार ने दिया आदेश, एक महीने में मांगी रिपोर्ट। Haryana सरकार ने कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल और फतेहाबाद में पड़े क्षतिग्रस्त गेहूं के संबंध में संज्ञान लेते हुए जांच के आदेश जारी कर दिए हैं। मुख्य सचिव संजीव कौशल ने संबंधित प्रशासनिक सचिव, जो इन चार जिलों के इंचार्ज भी हैं, को इस मामले की जांच करने और एक महीने के भीतर राज्य सरकार को रिपोर्ट प्रस्तुत करने के निर्देश जारी किए हैं। सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि साल दो हजार अठारह उन्नीस और दो हजार उन्नीस बीस के दौरान खरीदा गया गेहूँ कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल और फतेहाबाद में भारी मात्रा में पड़ा मिला है, जो अब खराब हो गया है। प्रवक्ता ने बताया कि हैफेड के प्रबंध निदेशक और Haryana राज्य भंडारण निगम के प्रबंध निदेशक को भी संबंधित प्रशासनिक सचिवों, सह जिला इंचार्ज को भी जाँच करने में सहयोग के निर्देश जारी किए गए हैं। किसान आंदोलन में दर्ज हुए मामलों को लिया जा रहा है वापस। गृह मंत्री अनिल विज ने बीकेयू के साथ मीटिंग में दी जानकारी। Haryana के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने भारतीय किसान यूनियन यानी चढ़ूनी ग्रुप के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने किसानों को बताया कि किसान आंदोलन के दौरान किसानों पर दर्ज ज्यादातर मामलों में से अधिकतर मामले वापस लिए जा चुके हैं, जबकि कुछ मामले शेष रह गए हैं जिनको वापस लेने की प्रक्रिया चल रही है। अनिल विज ने किसानों से कहा कि वह उन पर भरोसा रखें और किसानों के हित में कार्रवाई की जाएगी। अनिल विज ने बताया कि रेलवे से जुड़े और कुछ अन्य मामले हैं जिन्हें वापस लेने की प्रक्रिया चल रही है। गौरतलब है कि किसान यूनियन द्वारा गत दिनों आह्वान किया गया था कि किसानों पर दर्ज सभी मामलों को वापस न लेने की सूरत में आगामी 24 नवंबर को रेलवे ट्रैक अवरुद्ध किया जाएगा। एमडीयू एग्जाम डेट, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय ने परीक्षा तिथियों में किया बदलाव। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक ने बीए प्रथम वर्ष, दूसरे व तीसरे वर्ष ओल्ड रेगुलर एमडीडी वार्षिक स्कीम एंड एडिशनल बीकॉम तीसरे वर्ष ओल्ड रेगुलर एमडीडी वार्षिक स्कीम, बीएससी पांचवें सेमेस्टर गणित ऑनर्स, एमसीए डीडी पांचवें सेमेस्टर न्यू व ओल्ड स्कीम तथा बीटेक टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी चौथे सेमेस्टर के कुछ पेपरों की परीक्षा की आयोजन तिथि में बदलाव किया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर बी एस सिंधु ने बताया कि उपरोक्त पाठ्यक्रमों के जिन पेपरों की परीक्षा की आयोजन तिथि में बदलाव किया गया है, उनकी रिवाइज्ड डेट शीट विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। किसानों के लिए खुशखबरी, जवाहरलाल कैनाल को पक्का किया जाएगा, पाँच नए पुल भी बनेंगे। सिंचाई एवं जल संसाधन विभाग की ओर से अंतिम टेल तक पानी पहुँचाने के लिए महेंद्रगढ़ जिले में जवाहरलाल कैनाल को सीसी बनाने का निर्णय लिया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य सभी गाँव के किसानों को कृषि के लिए पानी उपलब्ध कराना है। गाँव पाथेड़ा में नहर को सीसी बनाने का काम शुरू हो चुका है। महेंद्रगढ़ खंड का जलस्तर काफी नीचे जा चुका है। अधिकांश गाँव खेती के लिए नहरी पानी पर निर्भर है, लेकिन नहर का पानी पंद्रह दिन में आने के कारण विभाग के लिए सभी गाँव में उपलब्ध कराना चुनौती बना हुआ है। विभाग की ओर से किसानों को खेती के लिए पानी उपलब्ध कराने के लिए महेंद्रगढ़ में जवाहरलाल नहर को सीमेंटेड बनाने का निर्णय लिया गया है। यह नहर साल 1970 में ईंट से बनाई गई थी, जो कि पूरी तरह से टूट चुकी है तथा इसमें पानी का रिसाव शुरू हो चुका है, जिससे अंतिम टेल तक पानी पहुंचाने विभाग के लिए चुनौती बना हुआ था। विभाग का दावा है कि नहर सीसी बनने के बाद अंतिम टेल तक नहर का पानी पहुंचेगा तथा सभी गाँव के किसानों को खेती के लिए पानी मिल सकेगा। गाँव झगड़ोली से नारनौल तक जवाहरलाल कैनाल नहर को पक्का किया जाएगा। अब पेंशनर अपना जीवन प्रमाण पत्र डाकघर के माध्यम से घर बैठे बनवा सकते हैं। सरकारी विभागों के पेंशनरों के लिए अच्छी खबर है। अब पेंशनरों को जीवन प्रमाण पत्र यानी डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने के लिए कोषागार, बैंक या फिर अन्य किसी विभाग में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पेंशनर अपने नजदीकी डाकघर के डाकिया या फिर ग्रामीण डाक सेवक के माध्यम से डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जारी करवा सकते हैं। पेंशनरों को हर साल नवंबर व दिसंबर महीने में कोषागार, बैंक या फिर संबंधित विभाग में जीवन प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होता है।
ऐसे में डाक विभाग ने पेंशनरों को परेशानी को दूर करने के लिए भारतीय डाक विभाग पेंशनरों को घर बैठे डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट प्रदान करने की सुविधा प्रदान कर रहा है। इस सुविधा को प्राप्त करने के लिए अपने इलाके के डाकिया के साथ साथ पोस्ट इन्फो मोबाइल ऐप द्वारा ऑनलाइन अनुरोध भी किया जा सकता है। इसके लिए पेंशनर को Aadhaar number, mobile number, bank या डाकघर खाता संख्या और पीपीओ नंबर देना होगा। इसके लिए मात्र सत्तर रुपए का शुल्क जारी किया गया है। यह प्रमाण पत्र स्वतः यानी अपने आप ही संबंधित विभाग को ऑनलाइन पहुंच जाएगा। इससे पेंशन मिलने में कोई रुकावट नहीं आएगी। यह सुविधा सभी डाकघरों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही है। इससे पेंशनरों को काफी लाभ पहुंचेगा। Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़ वर्तमान शैक्षणिक सत्र से शुरू दो वर्षीय एमए हिंदी अनुवाद कार्यक्रम में दाखिले के लिए ओपन काउंसलिंग का आयोजन आज यानी 17 नवंबर को ऑफलाइन माध्यम से किया जा रहा है। विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार ने कहा कि यह कार्यक्रम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों को अनुवाद के सिद्धांत एवं व्यवहार में दक्ष करेगा। इस रोजगार परक अध्ययन के माध्यम से विद्यार्थी उज्जवल भविष्य की ओर उन्मुख होगा। यह नया कार्यक्रम भारतीय एवं विदेशी ज्ञान संपदा को जानने व समझने के लिए सेतु का कार्य भी करेगा। एमए हिंदी अनुवाद कार्यक्रम की ओपन काउंसलिंग के लिए नए आवेदकों को विभाग में उपस्थित होकर पंजीकरण कराना होगा, जबकि नए पाठ्यक्रम के लिए पूर्व में पंजीकृत करवाने वाले आवेदकों को इसके लिए दोबारा से पंजीकरण करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। ओपन काउंसलिंग में हिस्सा लेने वाले प्रतिभागी को 17 नवंबर यानी आज विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक रिपोर्ट करना होगा। पीएम किसान सम्मान निधि योजना की कछुआ चाल से किसान परेशान, हजारों लाभार्थियों की भूमि सत्यापन प्रक्रिया पेंडिंग में। किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए शुरू की गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभार्थियों के भूमि सत्यापन की प्रक्रिया बेहद धीमी रफ्तार से चल रही है, जिसके चलते किसानों को परेशानी का सामना करने पर मजबूर होना पड़ रहा है। परेशान किसान हर रोज जिला कृषि अधिकारी के कार्यालय में चक्कर लगा रहे हैं। ऐसे में अक्टूबर महीने में जारी हुई किस्त खातों में नहीं पहुंची है। वही विभाग की माने तो लाभार्थियों के बैंक खातों नामों की त्रुटियों की वजह से भूमि सत्यापन का रिकॉर्ड अपलोड नहीं हो पा रहा है। किसानों से आह्वान किया गया है कि वे ई केवाईसी भी जरूर करवाएं ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत सामने न आए। जिला आयुष सोसाइटी सिरसा में आई डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर भर्ती, आप भी कर सकते हैं आवेदन। जिला आयुष सोसाइटी सिरसा द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। आवेदन भेजने के लिए इच्छुक अभ्यर्थी ऑफलाइन माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि अट्ठाईस नवंबर दो हजार बाईस तय की गई है। आवेदक को कंप्यूटर पर कार्य करने का कम से कम एक साल का अनुभव होना चाहिए तथा अंग्रेजी में टाइप करने का तीस शब्द व हिंदी में टाइप करने का 25 शब्द प्रति मिनट का अनुभव होना चाहिए। साथ ही आवेदक को MS Office, MS Word, MS PowerPoint, MS Excel व एमएस एक्सेस पर कार्य करने का भी अनुभव होना चाहिए। आवेदकों के पास दसवीं में हिंदी या संस्कृत विषय होना चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। न्यूनतम आयु की बात करें तो 18 वर्ष और अधिकतम आयु 42 वर्ष तय की गई है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर यह भर्ती की जाएगी। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें।
19 नवंबर को मुफ्त में कीजिए ताजमहल का दीदार, सभी स्मारकों में निःशुल्क यानी फ्री रहेगी एंट्री। ताजमहल का दीदार करने के इच्छुक लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आई है। बता दें कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा विश्व धरोहर सप्ताह के शुभारंभ पर 19 नवंबर को देश के सभी स्मारक स्थलों पर निःशुल्क यानी फ्री में प्रवेश रहने की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इस दिन ताजमहल, आगरा किला, फतेहपुर सीकरी समेत सभी स्मारकों में आमजन की एंट्री मुफ्त यानी फ्री रहेगी। इस संबंध में आदेश जारी कर दिए गए हैं। आदेशों के तहत 19 नवंबर को ताजमहल में एंट्री करने पर कोई शुल्क नहीं देना होगा, लेकिन स्टेप टिकटिंग जारी रहेगी, यानी कि पचास रुपए एंट्री फीस नहीं लगेगी। लेकिन मुख्य गुंबद और शाहजहां मुमताज की कब्र देखने जाने के लिए दो सौ रुपए की अतिरिक्त टिकट खरीदना होगा। बता दें कि विश्व धरोहर सप्ताह उन्नीस नवंबर से शुरू होकर पच्चीस नवंबर तक विभिन्न स्मारकों में आयोजित होगा। रेलवे ने बढ़ाया मोबाइल ऐप से बुकिंग का दायरा, अब 20 किलोमीटर के दायरे में बना सकेंगे जनरल टिकट। रेलवे ने सामान्य श्रेणी में यात्रा करने वाले लोगों को बड़ी राहत प्रदान की है। अब रेलवे ने यूटीएस ऑन मोबाइल ऐप से जनरल टिकट लेने का दायरा बढ़ा दिया है। अब यात्री मोबाइल ऐप से 20 किलोमीटर के दायरे में रहकर जनरल टिकट खरीद पाएंगे। पहले यह सुविधा 5 किलोमीटर के दायरे तक सीमित थी। इससे दैनिक यात्रियों को विशेष राहत मिलेगी। रेलवे ने यह कदम टिकट बुकिंग को कैशलेस करने के उद्देश्य से उठाया है। पहले सीमित दायरे के कारण यात्री इस योजना का पूरी तरह से फायदा नहीं ले पा रहे थे। यह व्यवस्था रेलवे स्टेशन के अनारक्षित टिकट केंद्रों पर भीड़ कम करने के मकसद से भी रेलवे द्वारा शुरू की गई थी। जो यात्री पहले ही मोबाइल ऐप से जनरल टिकट बना रहे हैं, उन्हें इस सुविधा को प्राप्त करने के लिए दोबारा से इस ऐप को अपडेट करना होगा। अपडेट होते ही उनके मोबाइल पर 20 किलोमीटर दायरे की जानकारी खुद ब खुद नजर आने लगेगी। वहीं अन्य यात्री गूगल प्ले स्टोर से UTS on mobile app download कर इस सुविधा का फायदा उठा सकते हैं। चंडीगढ़ पुलिस में नौकरी का मौका, कांस्टेबल के नौ सौ तिरपन पदों पर भर्ती जल्द, यूटी प्रशासन ने मंजूरी दी। चंडीगढ़ पुलिस में नौकरी पाने की चाहत रखने वालों के लिए खुशखबरी है। पुलिस विभाग में नौ सौ तिरपन नए कांस्टेबल भर्ती किए जाएंगे। इकतीस मार्च 2023 से पहले भर्ती होने की उम्मीद है। वहीं अब इस भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन भी जल्द ही जारी किया जा सकता है। इस भर्ती को लेकर देश भर से आवेदन मांगे जाएंगे। बता दें कि चंडीगढ़ पुलिस में उनचास एएसआई पदों के लिए भी भर्ती चल रही है। लगभग बारह साल बाद चंडीगढ़ पुलिस में एएसआई के पद पर भर्ती होने जा रही है। इससे पहले साल दो हज़ार नौ में विज्ञापन निकला था। बाजार का नया बावन वीक हाई, सेंसेक्स बासठ हजार बावन पर पहुंचा। मेदांता और बीकाजी की शानदार लिस्टिंग। भारतीय शेयर बाजार ने नया बावन वीक हाई बनाया है। सेंसेक्स बासठ हजार बावन दशमलव पाँच सात पर पहुंच गया है। हालांकि ये एक सौ सात दशमलव सात तीन अंक बढ़कर इकसठ हजार नौ सौ अस्सी पर बंद हुआ। निफ्टी भी छह दशमलव दो पाँच अंक की मामूली बढ़त के साथ अठारह हजार चार सौ नौ दशमलव छह पाँच पर बंद हुआ। सेंसेक्स पर चौदह शेयर गिरावट के साथ तो वहीं सोलह शेयर बढ़त के साथ बंद हुए।
बीकाजी फूड और ग्लोबल हेल्थ मेदांता की शानदार लिस्टिंग हुई है। बीकाजी फूड्स एनएससी पर तीन सौ बाईस दशमलव आठ शून्य पर लिस्ट हुआ, वहीं ग्लोबल हेल्थ का शेयर एनएससी पर चार सौ एक रुपए पर लिस्ट हुआ। डॉलर के मुकाबले रुपया चौंतीस पैसे की गिरावट के साथ इक्यासी रुपए पच्चीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। सोने में एक बार फिर से तेजी देखने को मिली है। यह सात महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच चुका है। चौबीस कैरेट सोने की कीमत बावन हजार आठ सौ सतहत्तर रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंच गई है। वहीं चौदह नवंबर से लेकर चौदह दिसंबर के बीच देश में तीस लाख से ज्यादा शादियां होने का अनुमान है। इसके लिए गहनों की खरीदारी शुरू हो गई है। इसी के चलते सोने की मांग बढ़ गई है। चांदी की बात करें तो ये सराफा बाजार में बासठ हजार चार सौ सड़सठ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।